FIR No. 31-2024 Under Section 302-307-IPC 727 Arms Act 16-18-20 UAPA Act में एक बहुत बड़ी सफलता आज हमें हासिल हुई है ये उसी केस से रिलेटिड है जो कि 9 जून 2024 को मिलिटेंट्स ने एक नाकाम अपना एक नापाक इरादे के साथ शिप खोड़ी से आती हुई पिल्ग्रिंज की बस पे अटाक किया था इसमें एक आतकवादी सहयोगी जिसका नाम हाकम दीन मक्खन के बेटे उम्र 45 साल बंदराही के रहने वाले जो की जिला रजोरी में पढ़ता है उनको जमु कश्मीर कुलीस ने डिस्टिक रियासी में गिरफतार किया है ये व्यक्ति ने कई बार आतकवादियों को भोजन और आश्रे प्रदान करने में उनकी मदद की थी साथ ही साथ उनको अपने घर में शरण दिया था इस व्यक्ति ने गाइड के रूप में उनको खटना स्थल तक पहुंचाने का भी काम किया था ये एक मिलिटेंट असोसियेट है जिस्ते इस हमले को अंजाम देने के लिए एक मुख्य भूमे का निभाई थी आगे की इंटेरोगेशन और केस की इंवेस्टिकेशन जारी है थैंक यू